नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है द 10 मिनट शो में। मैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी खुशहाल जिंदगी जी रहे होंगे, क्योंकि खुशहाली की जांच करने के लिए रिपोर्ट जारी कर दी गई है और उसमें भारतीयों की स्थिति बहुत ही ज़्यादा कम है। तो मैं इसलिए मैंने सबसे पहले पूछा, क्या आप खुश हैं? क्या आपके आसपास के लोग खुश हैं? अगर नहीं है तो प्लीज़ उनको जल्दी से खुश कर दीजिए, क्योंकि भारत की विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में स्थिति बहुत अच्छी नहीं आई है। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं द 10 मिनट शो में विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 के बारे में, जिसमें देखने को मिलेगा कि वह कौन सा देश है जो सबसे ज्यादा खुशहाल है, सबसे ज्यादा happiness है वहां पे, और वो कौन सा देश है जहां पर खुशियां नहीं है, और भारत में खुशियां हैं कि नहीं है, और भारत के पड़ोसी राज्यों की क्या स्थिति है। वे पड़ोसी राज्य जो चांद पर तो नहीं जा पाए, जो अंडर वाटर ट्रेन तो नहीं बना पाए, लेकिन खुश है, है ना। तो उन सारी जानकारियों के बारे में आज हम देखने वाले हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर आ चुके हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और देखते हैं कि विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में भारत क्या स्थिति पर है और साथ ही साथ यह रिपोर्ट किस देश को सबसे ज्यादा खुशहाल मानती है, किन-किन आधारों पर सबसे ज्यादा खुशहाल मानती है। मैं उन्नति जैन आप सभी का द 10 मिनट शो में स्वागत करती हूं। अगर आप लोग इस वीडियो तक आ चुके हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और WiNNERS Institute के टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको सारी क्लासेस की पीडीएफ और साथ ही साथ सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। हाँ जी दोस्तों, देखते हैं कौन है खुशहाल, कैसे इसको मापा जाता है, है ना। तो आप देख रहे हैं कुछ भारतीय महिलाओं की यहाँ पर फोटोज लगी हुई है, बड़ी ही खुश दिख रही हैं। लेकिन खुशी का पैमाना क्या होता है? अगर हम सामान्य जीवन में देखें तो खुशी का पैमाना आपका पैसा भी हो सकता है, आपका पद भी हो सकता है, प्रतिष्ठा, सम्मान आदि हो सकता है। लेकिन विश्व happiness report यानी world happiness report ने इस खुशी के पैमाने को अलग दृष्टि से मापा है और उसी की रिपोर्ट यहां पर जारी की है। आप सभी को जानकारी होना चाहिए दोस्तों कि प्रतिवर्ष 20 मार्च को happiness दिवस यानी कि विश्व प्रसन्नता दिवस मनाया जाता है। तो प्रसन्नता दिवस 2024 यानी 20 मार्च को उपलक्ष्य में world happiness report 2024 जारी की गई है ना। और इस इंडेक्स में बताया गया कि कौन सा देश खुशहाल है, कौन सा देश खुशहाल नहीं है, कैसे मापा जाए कि कोई खुशहाल है कि नहीं है। रिपोर्ट दुनिया भर के देशों में खुशियों को माप रही है और इसका उद्देश्य है कि खुशी और कल्याण योग में योगदान देने वाले कारकों के बारे में जानकारी ली जाए, क्योंकि ऐसा बहुत आम तरीके से माना जाता है कि जिस देश में खुशहाली होती है वहां पर योजनाओं का क्रियान्वयन होना बहुत आसान हो जाता है। तो इसी आधार पर यह रिपोर्ट जारी की गई है। हम ध्यान से देखते चलेंगे स्टेप बाय स्टेप कि कौन सा देश खुश है, क्यों है, क्यों नहीं है आदि। ठीक है, तो world happiness report 2024 के अनुसार finland लगातार सातवीं बार दुनिया का सबसे खुशहाल देश बन गया है। मतलब कि लगातार सात बार जब अलग-अलग पायदानों पर finland के रहने वाले नागरिकों के बारे में जाना गया, उनकी खुशहाली का आकलन किया गया, तो यह सर्वोत्कृष्ट यानी उच्च स्थान पर पाया गया finland सबसे अधिक खुशहाल वाला देश माना गया। वैश्विक चुनौतियां कितनी सारी आई, कोविड महामारी आई, आर्थिक संकट आए, इसके बाद भी वहां के लोग खुश रहे। यह है खुशी का पैमाना finland का। हम ये भी देखेंगे दोस्तों कि finland आखिरकार खुश क्यों है, finland में फन क्यों है, यह भी देखना और याद भी कर सकते हो कि world happiness report 2024 में सबसे ज्यादा जो फन कर रहा है वो finland कर रहा है। सात सालों से वो फन कर ही रहा है। बड़े अच्छे सुंदर भी देश है, मौसम भी अच्छा है, प्राकृतिक नज़ारे भी अच्छे हैं, तो खुशियां तो आनी ही आनी है। अब देखते हैं दोस्तों कि यह जो विश्व खुशहाली रिपोर्ट जारी की गई है उसमें बाकी देशों की क्या स्थिति है, क्यों गिरावट आ रही है देशों के अंदर खुशहाली में, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड पिछले दशकों में युवाओं के बीच में खुशियों की गिरावट हुई है और इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि सोशल मीडिया का ज्यादा उपयोग करना, सूचनाओं का कचरा दिमाग में बैठ जाना कहीं ना कहीं लोगों की खुशियों को छीन रहा है। यही कारण है कि उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के युवाओं में खुशियां कम, अवसाद यानी डिप्रेशन ज्यादा देखने को मिला है। साथ ही साथ अगर इसके विपरीत बात की जाए तो मध्य और पूर्वी यूरोपों में सभी आयु समूहों में खुशियों की वृद्धि हुई है, जो वहां के सकारात्मक सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन को दर्शाती है, है ना। अगर किसी देश में सोशल लेवल पर या इकोनॉमिक लेवल पर अगर सरकार के द्वारा, एनजीओज के द्वारा कई परिवर्तन किए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर नियमों में ढिलाई कर दी जाती है, कल्याणकारी योजनाओं को लागू कर दिया जाता है, तो खुशहाली की दर बढ़ जाती है। कंपेयर में उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में ऐसा देखने को नहीं मिला, जबकि मध्य और पूर्वी यूरोप के देशों में बड़े अच्छे से देखने को मिला कि किस प्रकार लोग अपने स्तर को खुशी के रूप में बढ़ा रहे हैं। बढ़ती खुशी के डेटा में बढ़ रही असमानता भी विश्व स्तर पर एक चिंता बढ़ी। भैया खुशी बढ़ती किससे है? खुशी उसी से बढ़ेगी, आपका स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। स्वास्थ्य अच्छे के लिए आपको पैसा चाहिए होगा, पैसा चाहिए के लिए आपको नौकरी चाहिए होगी, नौकरी के लिए आपको अच्छा पढ़ना पड़ेगा, अच्छा पढ़ने के लिए अच्छा स्कूल, तो ये सब कुछ एक चक्रीय है। तो कहीं ना कहीं ऐसा समूह जिसको यह सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं तो वह असमानता का शिकार हो रहा है, और जो ये सुविधाओं से संपन्न है तो खुशहाल तो है ही है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों तराजू के जो पल्ले हैं वो कहीं ना कहीं असमान है। तो खुशहाली का स्तर जैसे जैसे किसी देश में बढ़ रहा है वैसे वैसे असमानता भी आती है। जैसे कि आपने सुना होगा एक कॉमन कोट कि आज वर्तमान में अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है। तो खुशहाली बढ़ रही है लेकिन असमानता भी बढ़ रही है। ये भी एक वैश्विक चिंता का विषय बना हुआ है जिसके समाधान पर भी कई सुझाव इस रिपोर्ट में दिए गए हैं। अगर हम बात करें तो कैसे देखा जाएगा कि कौन सा देश खुश है, कौन सा देश खुश नहीं है, यानी नागरिक खुश है या नहीं है, तो कुछ पैमाने रिपोर्ट में बहुत क्लियरली बताए गए हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि रिपोर्ट के पैमाने आपको समझ में आएंगे और आप इसमें ज्ञानी बन जाएंगे कि कैसे क्या ये रिपोर्ट है। ठीक है, किसी देश के happiness रैंकिंग में अलग-अलग तरह के कारक जिम्मेदार होते हैं। इस रिपोर्ट को UN sustainable development solution network publish करता है। तो पब्लिशर्स कौन है पहले ये भी देख लेना। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा इसको पब्लिश किया जाता है। वहीं ग्लैप वर्ल्ड पोल डाटा इकट्ठा करता है, क्योंकि डेटे को इकट्ठा करने के लिए एक अलग इंस्टीट्यूट होगा और पब्लिशर एक अलग होगा, तो आप लोग पब्लिशर तो ध्यान के रखना ही रखना। छह कारक हैं जो किसी भी देश में खुशहाली का मापन करते हैं, है ना। सबसे पहले भैया GDP, gross domestic domestic product, सकल घरेलू उत्पाद, उस देश की आर्थिक क्रियाएं कितनी तेज है, यह पहला एक कारक होता है। दूसरा कारक होता है जीवन प्रत्याशा। मैंने आपको पहले ही बोला कि कोई देश खुश है कि नहीं, हम कैसे आंक रहे हैं कि वो कमा कितना रहा, जीडीपी, जी कितना रहा मतलब स्वस्थ कितना है, जीवन प्रत्याशा, सामाजिक समर्थन। ऑब्वियस सी बात है, आपके पास रोजगार है, आपके पास अच्छा पद है, तो जो सोसाइटी है वो आपको एक्सेप्ट कर रही है, सोसाइटी आपको एक्सेप्ट कर रही है तो आप खुश है। तो तीसरा पैमाना ये हो गया। स्वतंत्रता, काम को करने की स्वतंत्रता उन्हीं को है ना जिसके पास एक अच्छा बाहुबल है, धन बल है। तो अगर काम की स्वतंत्रता है तो ये भी एक बहुत बड़ा कारक होगा। सामाजिक समर्थन भी हो गया। उदारता, किसी देश के नागरिकों में उदारता किस में आएगी उदारता, वो तो आपको पता ही है। और भ्रष्टाचार कितना कम हुआ है ये भी देखने को है। तो छह कारक याद रखना। अगर आप लोग इस बार इंटरव्यू दे रहे हैं एमपीपीएससी का, या फिर आप लोग मेंस लिख रहे हो यूपीएससी, एमपीपीएससी या किसी भी सिविल सर्विस एग्जाम का, तो जो वनडे एग्जाम के स्टूडेंट है वो finland याद कर लेना, पब्लिशर्स याद कर लेना, 2024 भारत की स्थिति। लेकिन अगर आप लोग सिविल सर्विस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये 10 मिनट शो आपके आंसर राइटिंग में और इंटरव्यू में आंसर देने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। किसी भी देश की खुशहाली छह पैमानों पर नापी जा रही है, जीवन प्रत्याशा पर, उस देश की जीडीपी पर, भ्रष्टाचार की स्थिति पर, सामाजिक समर्थन पर, उदारता पर, है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं वो इस पर जरूर जरूर पूरी तरह से अटकी हुई हैं। इस साल की रिपोर्ट में विश्व विश्वास और सोशल मीडिया के प्रभाव जैसी भी चीजों को ध्यान में रखा गया है, क्योंकि इतने के अलावा तुम्हारे पास पैसा है कि नहीं, पोस्ट है कि नहीं है, इस बार ये भी देखा जाता है। अब तो ये कॉमन हो गया हमारी सोसाइटी में कि तुम्हारे कितने फॉलोअर हैं, जिसके जितने ज्यादा फॉलोअर ये माना जाता है वो उतना ज्यादा हैप्पी है, है ना। तो ये भी इसमें मापना रखना पड़ा था क्योंकि अपडेशन हमें चाहिए है। समय के साथ रिपोर्ट भी परिवर्तित हुई कि लोग तुम पे कितना भरोसा करते हैं, है ना, और तुम्हारी सोशल स्टेटस क्या है, सोशल मीडिया तुम्हारा कैसा क्या है, ये भी बहुत बड़ा ध्यान रखा जाता है। पर ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया पे जो लोग व्यक्ति खुश होते हैं वो एक्चुअल में खुश हो ऐसा जरूरी नहीं है, है ना, दिखाने के लिए भी कई लोग खुश हो सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं भैया भारत की स्थिति क्या है। ये चित्रों में ही भारत खुश है कि एक्चुअल में भी भारत खुश है? तो भैया पिछले साल की तरह भारत की रैंक भैया 126वें स्थान पर है। अच्छी नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, है ना। पता नहीं कौन खुश है भारत में, क्योंकि बाकी सब तो रैंकिंग जो है वो तो बहुत ही खराब आई है। केवल 126वां स्थान हमारे पास आया है। खास बात देखने लायक अब इसमें ये है कि भारत के पास जनसंख्या अधिक है, मानव संसाधन अधिक है, रिसोर्सेज हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे हैं, योजनाएं हमारे पास बहुत सारी, अंबार लगा हुआ है योजना का, हम चांद पे जाके बैठ गए, हम सूर्य पर जाकर बैठ गए। लेकिन हमारे पड़ोसी देश यानी कि चीन 60वें स्थान पर है, हमसे अच्छी कंडीशन है। ठीक है, नेपाल, चलो चीन के पास मान सकती हूँ कि डेवलप कंट्री है, संसाधन हमसे भी ज्यादा, चलो मान सकती हूँ, पर नेपाल 93वें स्थान पर है, हमसे कितनी ज्यादा अच्छी स्थिति है, नेपाल के लोग खुश हैं। ठीक है, पाकिस्तान की बात करते हो, पाकिस्तान हमसे खुश है, 108वां स्थान है भैया खुशी में। ठीक है, म्यांमार 118वां, और पड़ोसी देशों की बात करोगे तो श्रीलंका का 128वां और बांग्लादेश का 129वां स्थान है। मतलब भारत की खुशहाली की जो रिपोर्ट में पायदान है वो संतुष्टजनक क्या, बिल्कुल देखने लायक भी नहीं है। 126वां स्थान भारत को विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में प्राप्त हुआ है। ये आपको गौर करने की होगी कि इन छह कारकों में कौन से कारक भारत में नहीं है, किन पर काम करने की जरूरत है। ये एक बहुत चिंतनीय विषय है। आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या कारण है कि भारत के लोग खुश नहीं हैं। ठीक है, चलिए, तो खुशहाली रैंकिंग में सबसे निचले स्थान पर अफगानिस्तान है, सबसे निचले स्थान पर है, लोग ही खुश नहीं है, अटैकर्स ही हैं। इसका मतलब यह है कि देश अफगानिस्तान देश पूरी दुनिया में सबसे कम खुशहाल है। अफगानिस्तान के ऊपर कुछ देश हैं, लेबनान, लेसोथो, सिएरा लियोन और कांगो जैसे देश हैं जो कि बहुत कम खुशहाल है, लेकिन सबसे कम खुशहाल कौन है? अफगानिस्तान है। ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो मैंने आपको 10 मिनट शो में आज जो बताया है वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में भारत की स्थिति 126वीं है, पहला स्थान finland का है और छह कारक मैंने आपको बताए हैं। यूएन सस्टेनेबल रिपोर्ट जो पब्लिश करता है उसके बारे में भी बताया है। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि भारत के लोग खुश क्यों नहीं है और भारत के लोगों को यानी कि हम सबको खुश रहने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। अगर आपको आज का 10 मिनट शो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना, शेयर कर देना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ताकि सबको पता चल जाए कि ये जो सोशल मीडिया है वो खुशहाल नहीं दिखा रही है, हमें खुश होना पड़ेगा एक्चुअल में। ठीक है, मैं मिलती हूँ आपको दूसरे किसी सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।